मेरा स्वभाग्य है कि मैं पिछली 15 साल में तीसरी बार मला 15 साल अब शुरू हुआ है शपत क्रहन में समारों में भाग लेने का मुझे अफसर प्रदान हुआ है पहले दो साल किरण जी मेंबर पारलेमेंट थी बर इस बार भी मुझे ने मंतरन मिला और सबसे अच्छी बात यह है कि सेम प्रदान मंतरी शपत लेंगे तीनों बार और अपने मंतरी मंडल के साथ एथिहासिक शण है और इस एथिहासिक शण का मैं हिस्सा बन रहा हूँ देश एक स्वरणिम दोर से गुदर रहा है पिछले दस साल में प्रदान मंतरी जी ने बहुत ही बढ़िया तरीके से बहुत ही सशक तरीके से देश चलाया है और उनके नितरत में जो नई सरकार बनी है NDA सरकार मुझे पूरी उमीद है कि वो भी देश को आगे बढ़ाएगी हम फिफ्ट एकॉनमी बने हैं जल्दी हम थर्ड एकॉनमी बन सकते हैं अलग अलग शेत्रों में बहुत तरकी हुई है और जो प्रदान मंतरी का परसनल जो एक रविया देश के अलग अलग शेत्र के लोगों से रहता है चाहे वो खेल कूद के हों चाहे वो साइंटिस्ट हों चाहे वो पदमा आवार्ड के विजेता हूं उन्होंने पूरी रूप रेखा बदल दिये और आज शाम को जो ये इत्यास रचने जा रहा है मैं धन्यवाद देता हूं सबका जिनोंने मुझे इस बुलाया है सर अमरित काल को दानमिन्टी निए इसको बताया था पूरा बूला कि अम्रित काल चल भी रहा है और इसके बेनेफिट जो है साट को चो gelecek जी जी क्या होता है कि मेरे हिसाब से बदलाव जो है ना उसका हैसास बदलाव के कुछ साल बात पता लगता है हमें जो ये चीजें हो रही है और जो वर्तमान के लोगों को शायद अतना हैसास नहीं होता है क्योंकि जो चेंज है वो बहुत साइलेंट होता है अगर आने वाली पीडी इस चेंज को महसूस करेंगे जो इंफरास्ट्रक्चर में चेंज हो रहा है अभी उस दिन मैं बॉंबे में जुहू से नरिमन पॉइंट जा रहा था और माहिम के बाद जब मैं नई जो एक सड़क बनी है नया जो एक फुल बनाया है बीस मिनट में पहुंच गया था तो हमने जो इंफरास्ट्रक्चर में उपर उतार चड़ाव देखें हैं उससे लेकर अब तक वो अलग हुआ है हर फ्लाइट में टिकेट नहीं मिलती है रेस्टरंट में टिकेट नहीं मिलती है और मैं अपने देश से आठ साल चोटा हूँ मैंने देश को और मैं साथ-साथ बड़े हुए है मैंने देश को बदलते देखा है देश की तकलीफें, देश की सुख, देश की देश का निर्मान होते देखा है और मैं जो पिछली सरकारों ने किया उनसे उनका वो नहीं ले जाना चाता मगर जो अब चेंज हुए हैं वो वाके ही सरानी हैं और वाके ही सामने नदर आने वाले हैं